नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मृत्युंजय और आप देख रहे हैं मेरा channel poultry M K P H. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप poultry farming में कामयाब होना चाहते हैं तो आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता है। आप poultry farming में बेहिचक कामयाब हो सकते हैं। तो दोस्तों आज हम ऐसे ऐसे तीन बातें बताने वाले हैं आपको जो कि आपको poultry farming में कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो दोस्तों जो सबसे पहली बात है दोस्तों कि मतलब सबसे पहली बात क्या है, अगर आप poultry farming करना चाहते हैं दोस्तों, तो अगर आप poultry farming करना चाहते हैं और अगर आप poultry farming का बिजनेस करना चाहते हैं तो और इसमें अगर आप सक्सेस होना चाहते हैं दोस्तों तो क्या करना पड़ेगा। दोस्तों आज हम आपको ऐसी बातें बताने वाले हैं जो कि ऐसी तीन ऐसी बातें बताने वाले हैं दोस्तों जो कि आपको poultry farming में कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो दोस्तों जो सबसे पहली बात है दोस्तों, सबसे पहली बात है कि अगर दोस्तों अगर आप poultry farming करते हैं दोस्तों, अगर आप poultry farming करते हैं तो खुद के पोल्ट्री बैच के लिए खुद का पोल्ट्री फीड बनाना सीखें दोस्तों। अगर दोस्तों poultry farming करते हैं दोस्तों तो अगर आप poultry farming का खुद का अगर आप फीड बना लेते हैं दोस्तों तो आपको poultry farming में कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। तो अगर आप खुद का फीड अगर जैसे बना लेते हैं poultry farming का, तो अगर आप इस बिजनेस में आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। आप इस तरह से भी कामयाब हो सकते हैं और इस तरह से भी लाखों का मुनाफा कर सकते हैं। लेकिन अगर आप poultry farming का फीड बना लेते हैं दोस्तों तो आपको कामयाब होने से मतलब बहुत कम टाइम में मतलब इस बिजनेस में आप सक्सेसफुल आदमी हो सकते हैं दोस्तों। और अगर हम इससे की दूसरी बात करें दोस्तों तो दूसरी बात यह है दोस्तों कि चीक्स और मुर्गियों को अपने खुद के बच्चे जैसे देखभाल करें दोस्तों। क्योंकि दोस्तों अगर आप जैसे कि चिक्स और मुर्गियों को अपने बच्चे जैसे देखभाल करेंगे तो अभी तो इसमें आपको प्रॉफिट मिलेगा दोस्तों। क्योंकि अगर आप चु, चु, छोटे छोटे चूजे होते हैं दोस्तों, अगर आप अपने बेटे जैसे देखभाल नहीं करते हैं तो आपको इसमें कैसे प्रॉफिट मिल सकता है दोस्तों। क्योंकि अगर आप जैसे कि जो छोटे बच्चे होते हैं, कभी कभी इसमें होता है दोस्तों कि किसी के कारण बैक्टीरिया के कारण इसमें कोई चीज़ का इन्फेक्शन वगैरह के कारण जैसे कि इसमें कुछ बीमारी आ जाता है तो इसमें मोर्टेलिटी वगैरह बहुत ज़्यादा होने लगता है। तो दोस्तों आपको मतलब ख्याल रखना पड़ेगा कि आपको जो छोटे चूज जब लाते हैं तो आपको अपने बेटे जैसे मतलब इसे देखभाल करना पड़ेगा दोस्तों, तभी आप इस बिजनेस में कामयाब हो सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों जो मेरा एक तीसरा और एक लास्ट जो पॉइंट था दोस्तों कि जैसे कि बायोसिक्योरिटी और प्रिवेंशन मेडिसिन का इस्तेमाल करके दोस्तों poultry farming पर रोगों को आने ही नहीं देना है दोस्तों। और अगर आपका बॉयल poultry farming में बाय चांस कोई तरह का मतलब बैक्टीरिया वगैरह जैसे कि आ जाता है, या फिर किसी भी प्रकार के जैसे कि आपका poultry farming में किसी प्रकार का इन्फेक्शन वगैरह आ जाता है तो आपको सही समय पे दोस्तों आपको इसके मतलब इलाज करना पड़ेगा। और सही समय पे जैसे कि poultry farming का जितना भी दोस्तों मेडिसिन वगैरह है दोस्तों इसे आप छिड़काव करके बैक्टीरिया वगैरह के दोस्तों मार सकते हैं, क्योंकि आप सही टाइम पर यदि कर देंगे दोस्तों तो वो बीमारी फैलने का बहुत कम चांस रहते हैं दोस्तों। और आपको इस बीमारी में जैसे कि आप फैलने ही नहीं देंगे तो ये ज़्यादा मुर्गी वगैरह में नहीं फैलेगा और इससे ज़्यादा आपका मोर्टेलिटी भी नहीं होगा दोस्तों। तो अगर आपका बॉयलर फार्मिंग में जैसे कि इस तरह का कोई बैक्टीरिया आ जाता है तो आप सही टाइम पे मतलब इस्तेमाल करें। लेकिन हमें दोस्तों इतना पता है कि इस तरह का बैक्टीरिया दोस्तों कि बॉयलर फार्मिंग में किसी का भी नहीं आता है, मतलब आ भी जाता है बाई चांस, तो आप सही टाइम पे मतलब इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये थी मतलब छोटी सी बातें, मतलब जो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बात थी दोस्तों। अगर आप poultry farming में मतलब कामयाब होना चाहते हैं दोस्तों तो इन तीन बातों को जो आपको बेसिक मतलब ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि अगर आपका बेसिक जैसे कि मजबूत रहेगा दोस्तों तो आप कोई भी बिजनेस में मतलब सक्सेसफुल होने से आपको कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। तो ये थी दोस्तों छोटी सी बातें जो मतलब अगर आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों तो आप मतलब लाइक शेयर कीजिएगा दोस्तों और कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और अगर दोस्तों आप हमारा चैनल पर नया होंगे तो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों और कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और दोस्तों किसी भी प्रकार का जैसे कि हमसे सवाल वगैरह पूछना है दोस्तों तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, हम कमेंट का रिप्लाई जरूर कर सकते हैं दोस्तों। और कमेंट का रिप्लाई जैसे कि थोड़ा दोस्तों आप मतलब लेट से होगा दोस्तों वो अलग बात है, लेकिन हम चाहते हैं कि आपको वीडियो बना के ही प्रोवाइड कर देंगे दोस्तों, लेकिन करेंगे जरूर दोस्तों। तो अगर आप हमारे चैनल पर नया होंगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for my.